Hello friends, TAKSHSHILLA LAW ACADEMY Aliganj Lucknow में आपका स्वागत है। आज गांधी जी का जन्म दिवस है और इस अवसर पर हम उनको भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। गांधी जी के द्वारा Bihar में किए गए एक महान कार्य का उल्लेख करना आज बहुत इंपॉर्टेंट है और वो महान कार्य था चंपारण का सत्याग्रह। चंपारण का सत्याग्रह अनऑफिशियली पहला सिविल डिसोबीडियंस आंदोलन भी कहलाता है, क्योंकि यहीं पे गांधी जी ने सबसे पहले सिविल डिसोबीडियंस के हथियार का प्रयोग किया और उसको एक्सपेरिमेंट को सक्सेसफुली सफल भी किया। तो आइए देखते हैं। तो चंपारण ज़िले में किसानों को पंचकटिया पद्धति के तहत नील की खेती करने के लिए अंग्रेज़ों द्वारा मजबूर किया जाता था। पंचकटिया पद्धति का मतलब होता था कि एक बीघा लैंड अगर किसी के पास है तो उसमें से उसको पाँच कट्टे नील की खेती करना अनिवार्य था। इस पद्धति का विरोध शेख गुलाब, हरबंस सहाय, पीर मोहम्मद मुंशी, संत रावत और लोमराज सिंह ने किया। और नील की खेती की किस लिए जाती थी? क्योंकि नील एक कैश क्रॉप थी जिससे अंग्रेज़ों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता था, क्योंकि ज़्यादातर ज़मीन जो थी वो ब्रिटिश फार्मर्स, ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स ने कब्जा की हुई थी और वो फार्मर्स को मजबूत, मजबूर करते थे कि वो उनके तहत खेती करें। तो इनके विरोध के कारण शेख गुलाब, हरबंस सहाय, पीर मोहम्मद मुंशी, संत रावत और लोमराज सिंह के विरोध के कारण पंचकटिया को बदलकर तीन कटिया कर दिया गया, यानी कि तीन कट्टे out of one bigha was necessary to cultivate indigo. अब इंडिगो की यूज़ कहाँ पे होता था? इंडिगो का यूज़ मेनली जो निर्यात किया जाता था वो किया जाता था अमेरिका और चाइना को। तीन कटिया होने के बावजूद भी राजकुमार शुक्ला बहुत ज़्यादा इससे खुश नहीं थे। उसका कारण ये था कि जो तीन कटिया पद्धति है उसमें भी किसान को मजबूरन तीन कट्टे एक बीघा में नील की खेती करनी पड़ती थी, जिससे कि जो ज़मीन थी वो बंजर हो जाती थी। और उससे भी बड़ा कारण है कि किसान अपने परिवार के लिए गेहूँ या धान का उत्पादन प्रॉपर रूप में नहीं कर पाते थे और उन काफ़ी किसानों को भुखमरी तक की नौबत आ गई थी। तो इसी बीच में गणेश विद्यार्थी ने राजकुमार शुक्ल को गांधी जी के बारे में बताया और उनको अफ्रीका में किए गए गांधी जी के कार्यों का विस्तार रूप से वर्णन किया। बृजकिशोर प्रसाद और राजेंद्र प्रसाद ने, जो कि उस टाइम पटना के लॉयर थे और शुक्ला जी के कार्यों के लिए सिंपैथेटिक थे, उन्होंने उनको गांधी जी से मिलने की सलाह दी। और इकतीसवें सेशन में लखनऊ में 26 से 30 उन, दिसंबर दो उन्नीस सौ सोलह में राजकुमार शुक्ल की मुलाकात गांधी जी से हुई। उन्होंने गांधी जी को अपने कॉज के लिए परस्यू किया उनके साथ संत रावत भी थे। तो उन, इन दोनों के प्रयासों के कारण गांधी जी 10 अप्रैल 1917 को चंपारण आए और चंपारण में संत राउत के घर में अमोलवा गांव में रुके। इन लोगों के साथ में संत राउत और राजकुमार शुक्ल के अलावा राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिन्हा, रामनवमी प्रसाद इस आंदोलन में मुख्य रूप से शामिल थे और जे बी कृपलानी भी इसमें प्रमुख भूमिका निभा रहे थे। अब सबसे पहले जब गांधी जी आए तो उनको जाने का आदेश दिया गया, जिसका गांधी जी ने डिनाई कर दिया कि I will not go back, क्योंकि मैं यहाँ पे सत्य और अहिंसा के लिए और ह्यूमैनिटेरियन सपोर्ट के लिए आया हूँ, किसी भी विवाद को और उग्र करने के लिए नहीं आया हूँ। इसके बाद जो हजारीमल धर्मशाला थी बैतिया गांव की, उसमें गांधी जी ने अपना रेजिडेंस बनाया और जिसको आज भी हम लोग बैतिया आश्रम के नाम से जानते हैं। इसको Bihar संग, Bihar सरकार ने प्रोटेक्टेड संग्रहालय का दर्जा दिया हुआ है, ये आप ध्यान रखिएगा। हजारीमल धर्मशाला या बैतिया आश्रम एक ही चीज़ है। इसके बाद गांधी जी ने 8000 किसानों का बयान लिया सरिसवा गांव। सरिसवा गांव आप याद रखिएगा कि वहाँ पे 8000 किसानों का ओपन में बयान लिया गया था। इसके बाद एक इम्पॉर्टेंट चीज़ हुई, गांधी जी को समझ में आया कि यहाँ पे शिक्षा के अभाव के कारण किसान अंग्रेज़ों से लड़ नहीं पा रहे हैं। इवन राजकुमार शुक्ल भी अनपढ़ थे, जिसका वर्णन गांधी जी ने अपनी बुक में भी किया है कि वो उनसे, उस अनपढ़ किसान से इतना प्रभावित हुए कि वो चंपारण का आंदोलन करने के लिए चंपारण आ गए। तो गांधी जी को समझ में आया कि यहाँ पे शिक्षा का अभाव है, इसलिए उन्होंने फर्स्ट एवर बेसिक स्कूल की स्थापना बरहरवा लखनसेन गांव में तेरह ग्यारह उन्नीस सौ सत्रह को की। और इसके अलावा भीतर हरवा, भीती हरवा में संत राउत की सहायता से दो और स्कूलों की स्थापना की, नवंबर और जनवरी, नवंबर सत्रह और जनवरी दो हज़ार उन्नीस सौ अट्ठारह में। इसके बाद गांधी जी के प्रयासों को देखते हुए सरकार झुक गई और उन्होंने चंपारण एग्रीरियन एक्ट 1917 के द्वारा काफ़ी सारे कंसेशन किसानों को दिए। और फाइनली एक और वैश्विक परिदृश्य में चीज़ हुई कि नील की खेती जिस, क्योंकि नील की खेती की जाती थी नीला रंग देने के लिए, तो उसकी जगह पे डाई आने लगी, कृत्रिम डाई, और उसकी वजह से नील की डिमांड धीरे धीरे कम होने लगी। तो ये दोनों कारणों के कारण फाइनली किसानों की जीत हुई और गांधी जी के द्वारा किया गया पहला आंदोलन सफल साबित हुआ। तो ये था आज का हमारा वीडियो। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये बताइए हमें कमेंट सेक्शन में, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।